Namaskar dosto, मैं हूं प्रज्ञा और मेरे किचन में आप सबका स्वागत है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज हम घर पर ही रसगुल्ले बनाने जा रहे हैं। तो इसको सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनाने की टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो वीडियो को स्किप मत कीजिए और इसे पूरा देखिए। तो चलिए हम जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया है एक लीटर full fat milk. ये हमारे घर पे आता है दूध। तो अगर आप पैकेट वाला यूज़ करना चाहते हो तो भी आप श्योर कर लो कि आपका मिल्क फुल फैट ही होना चाहिए। साथ ही मैंने लिया थोड़ी सी इलायची अच्छे फ्लेवरिंग के लिए। और यहाँ पर मैंने लिया है दो नींबू का रस। इसको हम ऐसे ही दूध को फाड़ने के लिए यूज़ नहीं करेंगे, हम इसे पहले डाइल्यूट करेंगे, उसके बाद हम यूज़ करेंगे। तो ये यहाँ पर मैंने पानी लिया है नींबू को डाइल्यूट करने के लिए। और साथ ही लिया है दो कप चीनी, इससे हम रसगुल्ले का सीरा तैयार करेंगे। तो दो कप चीनी के हिसाब से हम लेंगे दस कप पानी। हमने जो दो नींबू का रस लिया था उसमें हम डालेंगे आठ चम्मच पानी। हम पानी इसमें इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि अगर हमने नींबू के रस को ही दूध में डाला तो हमारा छेना हार्ड हो सकता है, लेकिन इससे हमारा छेना एकदम से सॉफ्ट बनेगा। तो यहाँ पर मैं एक बड़ा सा बर्तन ले रही हूँ दूध को गर्म करने के लिए, लेकिन सबसे पहले मैं उसमें डालूंगी थोड़ा सा पानी जिससे कि हमारा दूध नहीं चिपकेगा। अब इसमें दूध डालने के बाद हमें फ्लेम को बिल्कुल ही मीडियम पे रखकर इसको लगातार चलाते रहना है, जिससे कि हमारी मलाई दूध से सेपरेट नहीं होगी और हमारा rasgulla बहुत अच्छा बनेगा। हमें इसको तब तक चलाते रहना है जब तक कि हमारा दूध उबल नहीं जाता। तो यहाँ पे हमारा दूध उबल चुका है, तो अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसमें नींबू का रस डालते हुए हमें एक ही डायरेक्शन में इसको मिक्स करना है, जिससे कि हमारा दूध एकदम अच्छे से फट जाएगा। देखिए, याद रखिए, हमें डायरेक्शन चेंज नहीं करना, इसको एक ही डायरेक्शन में हमें मिक्स करते हुए नींबू का रस डालना है। तो यहाँ पे छेना हमारे दूध से सेपरेट हो गया है। तो अब हम इसको एक कॉटन क्लॉथ को एक बर्तन के ऊपर डालकर इसको छान लेंगे। और ये जो पानी बच गया है, आप इस पानी को फेंकिए नहीं, इस पानी से आप आटा गूंथ सकते हो या फिर दूध को और एक बार फाड़ने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। ये पानी बहुत न्यूट्रिशियस होता है। तो अभी हम इस छेना को चार से पाँच बार अच्छे से साफ पानी से धो लेंगे, जिससे कि ये ठंडा भी हो जाएगा और साथ में जो नींबू की थोड़ी सी खटास है वो भी चली जाएगी।
तो यहाँ पर हमने इसे चार बार अच्छे से साफ पानी से धो लिया है और अब हम इसको स्क्वीज़ करेंगे, लेकिन हमें इसे एकदम से ज़ोर से स्क्वीज़ नहीं करना, नहीं तो हमारा छेना टाइट हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा मॉइस्चर होना चाहिए। तो अब हम इसे दो घंटे के लिए किसी एक जगह पे हैंग करके रख देंगे। यहाँ पे दो घंटे हो चुके हैं और अब हम इस छेना को अच्छे से गूथेंगे, बिल्कुल फाइन करके, जिससे कि हमारा rasgulla एकदम से सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बनेगा। तो इसके लिए हम अपने हैंड के इस जगह पर प्रेशर अप्लाई करेंगे और इसको अच्छे से गूथेंगे। देखिए इस तरह से। और इसी प्रोसेस में हमें इस छेना को दो से तीन बार ऐसे ही गूथना है, जिससे कि बिल्कुल फाइन हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने इसे तीन बार अच्छे से मैश कर लिया है और आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल ही फाइन हो गया है। तो अब हम इसको इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर देंगे बॉल्स बनाने के लिए। यहाँ पर मैंने आठ हिस्से किए हैं। तो इसको बॉल बनाने के लिए हम बिल्कुल ही हल्के हाथों से प्रेशर अप्लाई करते हुए इसको गोल कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो अब हम बाकी के बॉल्स भी बना लेते हैं। तो यहाँ पे इस बर्तन में मैंने इस कप से मेज़र करके लिया है दस कप पानी और दो कप चीनी भी मैंने इसी से ही मेज़र किया है। तो अब हम इस पानी को गर्म होने देंगे और इसमें डालेंगे चीनी और साथ ही डालेंगे चार छोटी इलायची। अगर आपको इलायची का टेस्ट और फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हो। अब हमें इस पानी को बिल्कुल ही बॉयल होने के लिए छोड़ देना है हाई फ्लेम पे। यहाँ पे हमारा पानी उबल रहा है तो अब हम इसमें सावधानी से रसगुल्ले के बॉल्स डाल देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए हम हाई फ्लेम पे पकने देंगे ढक के। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं और हमारे rasgulla बॉल्स भी डबल साइज़ के हो गए हैं। तो अब हम हल्के से इनके ऊपर ये पानी डालेंगे और इसको अगले दस मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे दस मिनट हो चुके हैं और अभी हम इन रसगुल्ले के बॉल्स को एकदम से हल्के हाथों से सावधानी से हम इसको पलट देंगे।
तो इसको पलटने के बाद हम इसको अगेन फाइव मिनट्स के लिए हाई फ्लेम पे ऐसे खुले पे इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमारे रसगुल्ले बिल्कुल ठंडे हो गए हैं और ये बहुत ही सॉफ्ट एंड स्पंजी बने हैं। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching. Bye bye और मिलते हैं एक नए डिश के साथ Pragnya's Kitchen में।